दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है मनी पांडे और आप देख रहे हैं Bestan Banks. दोस्तों अगर आप किसी ऐसे बैंक के तलाश में हैं जो कि फुली डिजिटल हो, यानी पूरी तरीके से ऑनलाइन हो, तो आप IDFC first bank के साथ एक ऑनलाइन खाता खोल सकते हैं। दोस्तों इस video में हमने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताया है कि आप किस तरीके से IDFC first bank के साथ एक ऑनलाइन खाता घर बैठे खोल सकते हैं। दोस्तों IDFC first bank एक बहुत ही बेहतरीन बैंक है और अगर आप इसमें एक ऑनलाइन अकाउंट खोलते हैं तो आपको पूरी तरीके से ऑनलाइन सर्विसेज देखने को मिल जाएंगी। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है तो यहाँ पर आपको ट्वेंटी फोर इंटू सेवन का ऑनलाइन कस्टमर सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, यानी कहीं भी आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर खाता खोलते ही आपको आपका अकाउंट नंबर, IFSC code हाथों हाथ दे दिया जाएगा और यहाँ पर आपको मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग भी खाता खोलते ही प्रोवाइड कर दिया जाएगा। यानी खाता खोलते ही आप किसी भी तरीके का ट्रांजैक्शंस मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करके कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एटीएम कार्ड की फैसिलिटी भी मिलेगी। जैसे ही आप खाता खोल लेंगे उसके सात दिनों के अंदर पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आपके एड्रेस पे यहाँ पर ATM card IDFC first bank द्वारा भेज दिया जाएगा। यानी यहाँ पर आपको पूरी तरीके से डिजिटल सर्विस मिलता है। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है फिर भी आपका सॉल्यूशन डिजिटल ही यहाँ पर हो जाएगा। अब चलिए देख लेते हैं किस तरीके से IDFC first bank के साथ एक ऑनलाइन खाता खोलना है। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे आने वाले आगे के वीडियोस आपसे ना छूट पाएँ।
दोस्तों एक्स्ट्रा बैंकिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे दूसरे चैनल बैंक वाले भैया को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
दोस्तों आईडीएफसी बैंक के साथ एक ऑनलाइन खाता खोलने के लिए सबसे पहले आपको हमारे video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक आईडीएफसी बैंक का अकाउंट ओपनिंग का लिंक मिलेगा। उस लिंक पे क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है। ये वेबसाइट आईडीएफसी बैंक का ऑफिशियल वेबसाइट है, जहां से आप इस बैंक में खाता खोल पाएंगे। अब अकाउंट को खोलने के लिए आपको नीचे आना है और सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने कुछ डिटेल्स भरने होंगे, जैसे कि इस बॉक्स में आपको अपना कंप्लीट नाम भर देना होगा, जो भी आपके आधार कार्ड में नाम है। उसके बाद इस बॉक्स में आपको अपना मोबाइल नंबर भरना होगा, जो भी मोबाइल नंबर आप अपने बैंक खाते से लिंक करना चाहते हैं। और नीचे की तरफ इस बॉक्स में आपको अपना ईमेल आईडी भरना होगा, जो भी ईमेल आईडी आप अपने बैंक खाते से लिंक करना चाहते हैं। दोस्तों नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को भरने के बाद नीचे की तरफ आपको अप्लाई now वाले बटन पे क्लिक कर देना होगा। दोस्तों अब आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना होगा। अब यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड का कुछ डिटेल्स यहाँ पर शेयर करना होगा। जैसे कि सबसे पहले इस बॉक्स में आपको अपने आधार कार्ड का नंबर भरना होगा। दोस्तों सिंपली इसके लिए आपको इस बॉक्स पे क्लिक करना होगा और आपका जो भी आधार कार्ड का नंबर है इस बॉक्स में आप भर लीजिएगा। आधार कार्ड के नंबर को भरने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक नेक्स्ट का बटन दिखेगा, एरो वाला, इस बटन पे आपको क्लिक करना होगा।
आप जैसे ही इस बटन पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर नेक्स्ट वाला इंटरफेस आपके सामने खुल करके आ जाएगा। दोस्तों, अब यहाँ पर आपके आधार कार्ड को वेरीफाई करने के लिए आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। सिंपली आपको आधार कार्ड वाले ओटीपी को आपको इस बॉक्स में भर देना है। चलिए, हमारा ओटीपी आ चुका है, फटाक से हम अपना ओटीपी भर लेते हैं। दोस्तों, ओटीपी को भरने के बाद नीचे की तरफ हमें नेक्स्ट का बटन दिखेगा, एरो वाला, इस बटन पे हमें क्लिक कर देना है। दोस्तों, जैसे ही आप आधार कार्ड वाले ओटीपी को डाल के नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कीजिएगा, आपका आधार कार्ड वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपके आधार कार्ड से बहुत सारे डिटेल्स ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिए जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर आपका नाम, आपका एज, आपका जेंडर, आपका मोबाइल नंबर, आपका ईमेल आईडी और आपका कंप्लीट एड्रेस आधार कार्ड से यहाँ पर ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिया जाएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना होगा और नीचे आपको कुछ एडिशनल डिटेल्स शेयर करने होंगे, जैसे कि यहाँ पर हमें अपना पैन कार्ड का नंबर भर देना होगा, जो भी हमारा पैन नंबर है। उसके बाद से नीचे की तरफ यहाँ पर हमें अपना कंप्लीट एड्रेस भरना होगा। यहाँ पर ऊपर की तरफ आप देख पा रहे होंगे हमारा एड्रेस ऑटोमेटिक डिटेक्ट नहीं हो पाया है, मोबाइल फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम है, इसी कारण से नीचे की तरफ यहाँ पर हमसे हमारा एड्रेस मांगा जा रहा है। अगर यहाँ पर आप अपना एड्रेस आपका ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाए तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, अगर मांगा जाए तो आप यहाँ पर भर सकते हैं। हालांकि आपको एडिशनल अगर एड्रेस आपको भरना होगा तो वहाँ से आप भर सकते हैं। यहाँ पर एडिशनल एड्रेस अगर आप जो भी भरिएगा, जो भी कम्युनिकेशन एड्रेस यहाँ पर भरिएगा, वहीं एड्रेस पे आपका एटीएम कार्ड और चेकबुक भेजा जाएगा। यहाँ पर फिलहाल हम अपना एड्रेस भरते हैं। यहाँ पर एड्रेस टाइप सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आप रेसिडेंशियल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद से यहाँ पर आपको रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी टाइप सेलेक्ट करना होगा, तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप self owned, family owned, company owned, rented कोई सा भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका खुद का घर है तो आप सेल्फ ओन्ड सेलेक्ट करेंगे, फैमिली का घर है तो आप फैमिली ओन्ड सेलेक्ट करेंगे, कंपनी का घर है तो आप कंपनी ओन्ड सेलेक्ट करेंगे और रेंट पे रहते हैं तो आप रेंटेड सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद से यहाँ पर आपको जो है पिन कोड अपना भरना होगा इस बॉक्स में। पिन कोड को भरने के बाद यहाँ पर इस बॉक्स पे क्लिक करके आप आपको अपना राज्य सेलेक्ट करना होगा। स्टेट को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना सिटी सेलेक्ट करना होगा। इस बॉक्स पे क्लिक करके सिटी को सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद से यहाँ पर आपका जो कंट्री है ऑटोमेटिक डिटेक्टेड हो जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट एड्रेस भरना होगा। दोस्तों, यहाँ पर हो सकता है कि आपके आधार कार्ड का जो कंप्लीट एड्रेस है यहाँ पर ऑटोमेटिक भर दिया जाए तो कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगर यहाँ पर आपका आधार कार्ड का एड्रेस नहीं मिल पाता है तो आप यहाँ पर कंप्लीट एड्रेस अपना भर दीजिएगा। एड्रेस लाइन वन में आप अपना विलेज का नाम भरिएगा। उसके बाद से एड्रेस लाइन टू में पोस्ट ऑफिस और पुलिस स्टेशन भरिएगा और एड्रेस लाइन थ्री को आप छोड़ भी सकते हैं। तो आप अपने अपने हिसाब से आप एड्रेस को भर लीजिएगा।
एड्रेस भरने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आपका जो भी नाम होगा ऑटोमेटिक यहाँ पर दिखाया जाएगा। यही नाम आपके डेबिट कार्ड पे छप करके आएगा, ठीक है। इसके बाद से यहाँ पर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको प्रीफर्ड ब्रांच लोकेशन सेलेक्ट करना होगा, यानी आप आपको आपको जो है अपने मनपसंद ब्रांच को यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, जिस भी ब्रांच में आप अपना खाता खोलना चाहते हैं। इसके लिए आपको इस बटन पर क्लिक करना होगा और आपके आसपास जो भी ब्रांचेस होंगे उसका लिस्ट यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप अपने सुविधा अनुसार नज़दीकी ब्रांच को सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस भी ब्रांच में आप खाता खोलना चाहते हैं। यहाँ पर इसे सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे आना होगा। अब यहाँ पर आपसे आपके फैमिली डिटेल्स मांगे जाते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना होगा। अगर आप सिंगल हैं, आपकी शादी नहीं हुई है तो आप अनमैरिड सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आपकी शादी हो गई है तो आप मैरिड को सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद से यहाँ पर आपको मदर्स सेलिब्रेशन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको अपने हिसाब से अपना टाइटल सेलेक्ट कर लेना होगा। दोस्तों, टाइटल को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मदर्स फर्स्ट नेम आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको अपने माता का नाम एंटर कर देना है। दोस्तों, ये सभी डिटेल्स को भरने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आपको नेक्स्ट का बटन देखने को मिल जाएगा। सिंपली इस एरो वाले नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर मुझसे एक चीज़ मिस हो गया था। यहाँ पर जो मदर्स फर्स्ट नेम है, यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको अपने मदर का जो टाइटल लगता है वहीं यहाँ पर आपको लिख देना होगा, ठीक है। जैसे कि कुमारी लगता है, देवी लगता है, जो भी लगता है, यहाँ पर आपको वो चीज़ लिख देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना होगा। दोस्तों, अब यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपसे आपका ऑक्यूपेशन डिटेल मांगा जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको ऑक्यूपेशन डिटेल सेलेक्ट करना होगा, इस बटन पर क्लिक करना है और जो भी आप काम करते हैं आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप कोई सैलरी वाला काम करते हैं तो यहाँ पर आप सैलरी सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, खुद का बिजनेस करते हैं तो आप सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस सेलेक्ट कर सकते हैं। आप अगर सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल है तो आप ये सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर कोई भी मैचिंग नहीं है तो आप अदर ऑक्यूपेशन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे आपको रिटायर्ड का भी ऑप्शन मिलता है। अगर आप किसी जॉब से रिटायर्ड है तो आप रिटायर्ड भी सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद से यहाँ पर आपको नीचे कंपनी या फिर ऑर्गेनाइजेशन नेम देना होगा। अगर आप जो भी बिजनेस करते हैं उस कंपनी का नाम यहाँ पर आप भर सकते हैं। अगर आप कोई जॉब सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको अपने जॉब का नाम भरना होगा। उसके बाद नीचे आपको ऑक्यूपेशन टाइप सेलेक्ट करना होगा, इस बटन पे आप क्लिक कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आप पार्टनरशिप में कंपनी रन करते हैं तो आप दूसरे ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे, वरना आप पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। इसे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सोर्स ऑफ इनकम बताना होगा। इस बटन पे आपको क्लिक करना होगा और आपको बताना होगा कि आप, आप कहाँ से पैसे कमाते हैं। अगर आप बिजनेस से कमाते हैं तो आप बिजनेस सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आप कहीं पे इन्वेस्ट करके पैसे कमाते हैं तो आप दूसरे ऑप्शन इन्वेस्टमेंट को सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आप प्रोफेशनल फीस या फिर किसी फीस से पैसा कमाते हैं तो आप प्रोफेशनल फीस सेलेक्ट कीजिएगा, वरना आप सेविंग को भी सेलेक्ट कर सकते हैं अगर आप सेविंग करके पैसे कमाते हैं तो। तो यहाँ पर हम अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको ग्रॉस एनुअल इनकम बताना होगा कि आपका साल में कितना पैसा आप कमा लेते हैं, इस बॉक्स में आप भर दीजिएगा।
उसके बाद यहाँ पर आपसे आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछा जाता है, तो इस बटन पे आपको क्लिक करना होगा और आप जहाँ तक भी पढ़े हैं आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। ऊपर की तरफ आपको 10वीं class, under graduate, graduate, post graduate, professional और नो फॉर्मल एजुकेशन का ऑप्शन भी दिया हुआ है। अगर आप कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो आप नो फॉर्मल एजुकेशन को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद हमें नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको आपका जो कंट्री है आपको ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ प्लेस ऑफ बर्थ भरना होगा, जहाँ पर भी आपका जन्म हुआ है इस बॉक्स पे क्लिक करके आप अपने जन्म स्थल का नाम भर दीजिएगा। ये सभी चीज़ों को भरने के बाद नीचे आना होगा और नीचे इस एरो वाले बटन पे, नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना होगा। दोस्तों अब आपके सामने एक छोटा सा सर्वे खुल करके आएगा। आप चाहे तो इनका आंसर्स दे सकते हैं, वरना यहाँ पर आपको स्किप वाले बटन पे क्लिक करना होगा ताकि ये सर्वे यहाँ से हट जाए। अब यहाँ पर आपको प्रोडक्ट सिलेक्शन करना होगा। आपको यहाँ पर दो तरीके के अकाउंट यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर कम्प्लीटली दो अकाउंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। पहले वाले account Visa classic card account है, ये वाला जो पहला वाला अकाउंट आप देख पा रहे होंगे, ये अकाउंट हमने अभी सेलेक्ट किया है क्योंकि यहाँ पर हमें दस हज़ार रुपये अपने अकाउंट में रखने होंगे तभी हमारा अकाउंट खुल पाएगा। और यहाँ पर अगर हम दूसरे अकाउंट को सेलेक्ट करते हैं वीज़ा सिग्नेचर कार्ड अकाउंट को, तो यहाँ पर हमें पच्चीस हज़ार रुपये रखने पड़ेंगे, जो कि काफ़ी बड़ा अमाउंट है। तो यहाँ पर हम पहले वाले अकाउंट को ही सेलेक्ट करेंगे। इस अकाउंट का बेनिफिट यहाँ पर आप पढ़ पा रहे होंगे, जो भी इसका बेनिफिट है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं। फ्री फाइव ट्रांजेक्शन है, दो लाख तक का इंश्योरेंस एक्सीडेंट कवर है और यहाँ पर आपको पचास हज़ार तक की लायबिलिटी है और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा। इस अकाउंट में आपको बहुत सारे कैशबैक्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, अब आपको कोई सा भी एक अकाउंट अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपको सस्ता पड़े। उसके बाद से यहाँ पर नीचे आना होगा। नीचे यहाँ पर अब आपको फंडिंग करना होगा। कम से कम यहाँ पर आपको अमाउंट भरना होगा। यहाँ पर अमाउंट में कम से कम दस हज़ार रुपये आपको अपने अकाउंट में इंस्टेंट डालने होंगे, तभी आपका अकाउंट यहाँ पर एक्टिवेट हो पाएगा। यहाँ पर अगर आप दूसरे अकाउंट को सेलेक्ट करते हैं तो कम से कम पच्चीस हज़ार डालने होंगे। आप चाहें तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी अमाउंट आप चाहते हैं, पच्चीस, तीस हज़ार, पचास हज़ार तक आप जितना चाहें यहाँ पर अमाउंट डाल के भर सकते हैं। अब फंडिंग करने के लिए यहाँ पर नीचे की तरफ आपको दो टर्म्स एंड कंडीशन के बॉक्सेस दिखेंगे। दोनों ही बॉक्सेस पे आपको टिक करना होगा। टिक करने के बाद यहाँ पर आपको फंड अमाउंट का एक ऑप्शन दिखेगा, इस बटन पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस बटन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आप पेमेंट गेटवे के जो इंटरफेस है वहाँ पर आप पहुँच जाइएगा। यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको सिंपली पेमेंट करना होगा जिस भी मेथड से आप पेमेंट करना चाहते हैं। यहाँ पर मैं हम थोड़ा सा वेट करते हैं और दिखाते हैं कौन-कौन सा मेथड है। यहाँ पर आपको पेमेंट करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आप चाहें तो कूपन कोड के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं, यहाँ पर कूपन कोड को डाल के। और यहाँ पर आपको नीचे की तरफ डेबिट कार्ड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप डेबिट कार्ड का डिटेल भर के आप पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पर आपको नीचे की तरफ नेट बैंकिंग का भी ऑप्शन मिलता है, आप इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं।
हम हम यहाँ पर डेबिट कार्ड से चलिए पेमेंट कर लेते हैं, उसके बाद अगला इंटरफेस क्या आता है आपको दिखाते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमने जैसे ही पेमेंट कर लिया है तो यहाँ पर हमारा अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। मैंने जो है पेमेंट को आधा पर से कट करके अपने कंप्यूटर वेबसाइट से पेमेंट को किया ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना हो पाए, इसीलिए यहाँ पर ये अकाउंट नंबर कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। यहाँ पर हमारा अकाउंट नंबर, IFSC code, जो भी हमारे अकाउंट का डिटेल्स है वो देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप इस अकाउंट को ओपन कर पाएंगे। यहाँ पर आपको इस अकाउंट का अगर कंप्लीट केवाईसी करना है तो नीचे आपको वीडियो केवाईसी का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप वीडियो केवाईसी के माध्यम से अपने केवाईसी को कंप्लीट कर सकते हैं। वैसे आप इस अकाउंट को बिना केवाईसी के भी इस्तेमाल कर सकते हैं एक साल तक। एक साल के अंदर अंदर आपको वीडियो केवाईसी कर लेना होगा ताकि आपको अकाउंट में कोई भी दिक्कत ना आ पाए। तो कुछ इस तरीके से आप जो है IDFC first bank के साथ एक ऑनलाइन खाता खोल सकते हैं। video अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और इस पर कमेंट करें और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।